नमस्कार साथियों साथियों आपका हमारे चैनल में हर्दिक स्वागत है आज हम आपको बताएंगे कि कुम बरास वालों को कौन कौन से रोग होने का खत्रा सबसे ज्यादा होता है यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आप में ऐसी भावना या इच्छा है कि हमारे चैनल का लाब लोगों को हो तो प्लीज हमें शेयर करना ना भूले आज आज आपको बताते हैं कि कुम बरास वा अंग का भाग पिंडली कुम बरास से संबंदित होता है बाहरी बाहरी अंग और आंतरिक जो अंग है वो रक्त और रक्त का प्रभाव ये प्रभावित होता है तो ऐसे में घुत्नों के नीचे जो पिंडली होती है उसमें कुम बरास वालों को दर्द की शिकायत पनी रहती गुटनों से लेकर और पिंडली तक पायर में दर्द की शिकायत कुम्बरास वालों को हमेशा बनी रहती है उनको हमेशा यह लगता है कोई मेरे पायों को दबाता रहा है या खुद कभी बैड़ जाते हैं तो फुद ही पायर दबाने लगते थोड़ा सा चलने फिरने के होना स्वाभवत है ऐसे में क्या उपाय करें वो बताने जा रहे हैं योग करें व्यायाम करें गुश्चा कम करें खुश रहें परहेज ही उपाय है चिता के समान होती है चिता को कम करें इश्वर किया राधना करें भग्वाल शंकर का पूजन करें शनीदियों महराज का पूजन kerें निश्यत रूप से लाप मिलता है लोहे का छला, मद्मा उंगली में धारन करें और हो सके तो नीलं, मेली या लार्जवर धारन करें इसे या फिरोजा भी धारान कर सकते हैं इससे जो है कुम्बरास वालों को तमाम प्रिकार के रोगों में भी आराम मिलता है साथियों यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ने किया है एक बार निवेदन करेंगे प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी तमाम जांकारी भरी वीडियो आपको समसमय पर देखने को मिलती रहे हाँ आप में ऐसी भवना है ऐसी इच्छा है कि कि हमारी वीडियो का लाप लोगों को तो प्लीज हमें शेयर करना ना बूले इश्वार आपको हमेशा सुखी रखे संपन रखे धन्यवाद्ट